जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबके आपके अपने YouTube channel self study with Kundan Kumar में। आज बात करेंगे Geography class 12th और आप सबके लिए Geography से मॉडल पेपर तैयार किए हैं जो कि Set 2 है। अगर आपने Set 1 नहीं देखे हैं तो जाके जरूर देख लीजिएगा, जिसका लिंक हम आपको आई बटन में या तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, वहां से आप जाके देख सकते हैं। अगर आप 10 सेट देख लेते हैं तो आपको बोर्ड एग्जाम में 95% लाने से कोई भी नहीं रोक सकता है, क्योंकि हम आपको Set 1 में बहुत ही अच्छे से समझा दिए हैं। अगर आपने Set 1 नहीं देखे हैं तो जाके ज़रूर देख लीजिएगा। अगर आप Set 3 देखना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑल कर ही लीजिए और Telegram पे ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर आपको PDF और Telegram पे मिलेगा। Quiz भी आपको Telegram पे ही होगा, जिसका लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, वहां से आप डायरेक्ट जाके ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको Art's का पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, जहां पर आपको Art's का ऑल PDF नोट्स मिल जाएंगे, आप हमें इस नंबर पे कॉल या मैसेज करके ज्वाइन कर सकते हैं, मात्र आपको 150 रुपया लगेंगे। तो चलिए हम यहाँ से एक नंबर से स्टार्ट करते हैं और आपको क्या करना है, ध्यानपूर्वक सुनना है, जो कि Set 1 अगर आप देखे होंगे तो आप मेरे बातों को अच्छी तरह से समझे होंगे और आपको पता भी होगा कि किस तरह से वीडियो देखना चाहिए और किस तरह से अच्छा से अच्छा नंबर लाया जा सकता है। तो Set 1 जाके जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए हम यहाँ से एक नंबर से स्टार्ट करते हैं, कलर थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं और यहाँ पर एक नंबर में क्या लिखा है कि विश्व का सबसे बड़ा तृतीय क्रियाकलाप कौन सा है। क्या कहा जा रहा है कि विश्व का सबसे बड़ा जो तृतीय क्रियाकलाप है वो कौन सा है। तो आपका बी जो देख रहे हैं वो आपका बिल्कुल ही राइट आंसर है। पर्यटन जो आपका है विश्व का तृतीय क्रियाकलाप है। और बाकी बात करें जो आपके खनन है ये आपके द्वितीय में आते हैं, गायन हो गया, शिक्षण, ये सब तृतीय चतुर्थ क्रियाकलाप में ही आते हैं। और ये तृतीय क्रियाकलाप में और भी आपको याद रखना है, यातायात हो गया, सेवा हो गया, संचार हो गया, बैंकिंग हो गया, ये सब आपके तृतीय क्रियाकलाप में ही आते हैं। और विश्व का सबसे बड़ा तृतीय क्रियाकलाप जो है आपके पर्यटन है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो बी आपका बिल्कुल ही राइट आंसर है। अब चलिए आपके सामने सेकेंड नंबर प्रश्न में क्या कह रहा है कि मसाई क्या है। मसाई जो है आपके एक प्रकार के जनजाति हैं, जो कि आपका बी बिल्कुल ही राइट आंसर है। अब चलिए आपके सामने थर्ड नंबर प्रश्न में देखते हैं और यहाँ पे क्या कह रहा है कि भारत में राज्य की कुल कितनी संख्या है। भारत में जो कुल राज्य की जो संख्या है वो कितने हैं, तो 28 है या 29 है या 30 है या 38 है। तो बहुत स्टूडेंट क्या करते हैं, बिहार समझ के यहाँ पर 38 कर देते हैं, क्योंकि बिहार में 38 जिले हैं तो 38 समझ के राइट आंसर कर देते हैं। तो ये आपको नहीं लगाना है कभी भी। तो आपका जो राइट आंसर क्या होगा, 28 है, क्योंकि पहले 29 था। कितना था, पहले 29 था, लेकिन अब कितना है प्रेजेंट में अगर बात करें तो 28 है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं चार नंबर प्रश्न, और चार नंबर आपको हंड्रेड परसेंट इसी वीडियो में समझ में आ जाएगा। क्या कह रहा है कि किस प्रकार की बस्तियां सड़क, नदी या नहर के किनारे होती है। तो देखिए समझिए क्या कर रहा है, जैसे ये हो गया सड़क हो गया, ठीक है, इसके सड़क हो गया, और सड़क के किनारे किनारे क्या होता है, घर होता है। क्या होता है, घर होता है ना। तो ये कैसे खिंचा है, रेखा के तरह खिंचा हुआ है। तो आप क्या लगा लीजिएगा, रेखीय। तो आपका ए बिल्कुल ही राइट आंसर है। समझ में आ गया ना, ये प्रश्न आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट समझ में आ गया होगा। अब चलिए पाँच नंबर में देखते हैं, और यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन राजधानी नगर है। तो राजधानी नगर आपको पता है कि पटना है, और पटना की राजधानी कहाँ है, तो नई दिल्ली है, ठीक है, याद रहेगा ना। तो ए आपका बिल्कुल ही राइट आंसर है। और पटना भी बहुत ही अच्छा खासा मशहूर जगह है, क्योंकि यहाँ पर अच्छे अच्छे टीचर भी हैं और वहाँ पर पढ़ाते भी बहुत अच्छे हैं, ठीक है। वहाँ पर अगर आप क्लास ट्वेल्थ कर लेते हैं तो वहाँ पर उम्मीद है कि आप पटना ही जाइएगा, मुझे लग रहा है, ठीक है। ज़्यादातर अधिकतर जो स्टूडेंट हैं वो पटना ही जाके रहते हैं और यहाँ पर पढ़ाई लिखाई भी करते हैं, ठीक है। चलिए अब देखते हैं छः नंबर प्रश्न में, और यहाँ पे क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन एक मानव भूगोल से संबंधित नहीं है। ऐसा कह रहा है जो कि मानव भूगोल है उससे संबंधित नहीं रखता है, तो वो जो आपके हैं मात्रात्मक क्रांति जो देख रहे हैं वो आपका भी बिल्कुल ही राइट आंसर है। अब चलिए आगे देखते हैं, थोड़ा सा इसमें डिफिनेशन कम दे रहे हैं लेकिन अच्छे से समझ में आ रहा होगा, ठीक है। सात नंबर में देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन एक जनसंख्या परिवर्तन की कारक नहीं है। ये प्रश्न भी भी लगा लीजिए, क्योंकि बहुत बार पूछा भी गया है और इसमें बच्चे जो है बहुत मिस्टेक भी करते हैं। तो इस प्रश्न को आज हम बहुत ही अच्छी तरह से क्लियर कर देंगे। क्या कर रहा है कि एक जनसंख्या परिवर्तन, परिवर्तन का अर्थ क्या होता है, उलट पलट। सबसे पहले अगर ठेठी भाषा में कहें तो उलट पलट होता है। तो परिवर्तन का जो होता है प्रवास, ऐसे हम लगाते हैं और ऐसे, ठीक है। देखिए अगर इसमें जो होता है प्रवास का ये चिन्ह हो गया, राइट, प्रवास का हो गया। और जन्म का भी उसी प्रकार का चिन्ह है, क्यों कभी मरता है तो कभी जीता है, किसी कभी बच्चे जो जन्म लेता है तो जीता भी है और मरता भी है। मृत्यु दर का भी यही, दोनों का सेम वही खेल है कि कभी बढ़ता है तो कभी घटता है। लेकिन ये जो देखिए आवाज़ जो देख रहे हैं ना, वो एक तीर के निशान की तरह है, जिधर भी है और इधर भी है, मतलब कि दोनों ये क्या है, बराबर है। तो आपका राइट आंसर जो होगा क्या होगा, बी होगा। समझ में आ गया ना, ये हंड्रेड परसेंट समझ में आना चाहिए प्रश्न। ये प्रश्न जो देख रहे हैं ये आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आना चाहिए, राइट। ये प्रश्न आपको सब्जेक्टिव में भी पूछा जा सकता है कि जनसंख्या परिवर्तन के कारक कौन कौन से है, वो आपको बताना है, इसका डिफिनेशन भी देना होगा, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं आठ नंबर में कि निम्नलिखित में से कौन एक विरल जनसंख्या वाले क्षेत्र नहीं है। क्या कर रहे हैं, विरल जनसंख्या वाले क्षेत्र नहीं है, तो वो जो आपके है दक्षिण पूर्वी एशिया है। आपको बताना है कि विरल जनसंख्या वाले क्षेत्र है तो कौन सा है, ये आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए।
अब आपके सामने नौ नंबर प्रश्न है कि कालाहारी मरुस्थल में कौन सी जनजाति निवास करती है? कालाहारी मरुस्थल में कौन सी जन-, जनजाति जो है वो निवास करती है? तो वो जो जनजाति है बुशमैन। आप जुड़े सुने तो नहीं होंगे, लेकिन आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है। बुशमैन जो एक जनजाति है वो क्या होती है? मरुस्थल के नीचे जैसे निवास करती है। तो आपका राइट आंसर जो होगा आपके सी होगा। और इसके बारे में हम थोड़ा सा बात करें तो ये जो होती है क्या होती है मेरे दोस्त, ये 25 किलोमीटर में फैली होती है। आप सोच सकते हैं कि 25 किलोमीटर दूर कितना बड़ा हो गया। आप समझ सकते हैं कि जैसे मान लीजिए यहाँ पर आपके घर हैं और यहाँ पर आपके जो जिला हो सकते हैं वहाँ से इतना दूर तक फैला हो सकता है। कौन? ये कालाहारी मस्तूर जो, जो बुशमैन होते हैं वो। ठीक है, समझ में आ गया। थोड़ा सा अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 25 किलोमीटर कितना दूर हो सकता है। ठीक है, चलिए अब 10 नंबर में कह रहा है कि नवनिश्चयवाद के प्रवर्तक कौन है? नवनिश्चयवाद के प्रवर्तक कौन है? तो ये आपको कमेंट करके बताना है। तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा मेरे दोस्त, बहुत अच्छे, ये जो है ग्रिफिथ टेलर है। और ये बताइएगा, ये आपसे हम पूछते हैं कि मानव भूगोल के जनक कौन है या परावर्तक कौन है या जनक कौन है, तो मानव भूगोल के बताना है। किसके बारे में बताना है? मानव भूगोल के जनक कौन है? तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। ठीक है, चलिए ग्यारह नंबर में देखते हैं कि निम्न में से कौन प्राचीन नगर है। निम्न में से कौन प्राचीन नगर है? भोपाल, गंगानगर, पटना, जमशेदपुर। तो आप सुने होंगे प्राचीन नगर जो आपके हैं सिर्फ पटना है। कौन है? सिर्फ पटना है, क्योंकि यहाँ पर पाटलिपुत्र जाना जाता था पहले, और पाटलिपुत्र से भी नाम पहले कुछ और नाम था, फिर पाटलिपुत्र बढ़ा, फिर उसके बाद क्या कर दिया गया? पटना कर दिया गया। तो सी आपका बिल्कुल ही राइट आंसर है ग्यारह का। समझ गए। चलिए अब देखते हैं बारह नंबर प्रश्न में कि भारत में गेहूं उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन है। अग्रणी का अर्थ क्या हुआ कि आगे, जैसे मान लीजिए कोई जो राज्य है वो क्या करता है, पाँच किलो गेहूं उत्पादन करता है, तो कोई जो राज्य है दस किलो करता है, तो कौन आगे होगा, ये होगा कि ये होगा? तो ये होगा सर, ये तो अच्छी बात है। तो ये क्या कहलाएगा, अग्रणी नहीं कहलाएगा, ये कहलाएगा अग्रणी। तो यही प्रकार है कि भारत में गेहूं उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है, तो मध्य प्रदेश, पंजाब, हरियाणा या उत्तर प्रदेश। तो, तो आपका बिल्कुल ही राइट आंसर आ रहा होगा बारह का उत्तर प्रदेश। तो डी वाले का बिल्कुल ही राइट आंसर है। और वहीं पर बात करें मेरे दोस्त, ये भी याद रखिएगा। और उसके बाद जो आपके हैं पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, राजस्थान, मध्य प्रदेश, ये सब आते हैं, लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल जो आते हैं आपके उत्तर प्रदेश आते हैं गेहूं उत्पादन में। और ये आपके चीनी उत्पादन में भी उत्तर प्रदेश ही आते हैं, राइट। चलिए अब देखते हैं आपके सामने तेरह नंबर प्रश्न में कि निम्नलिखित में से कौन सा एक चतुर्थ क्रियाकलाप है। चतुर्थ क्रियाकलाप जो आपके ऑप्शन में नहीं है, लेकिन आपको ऑप्शन के हिसाब से चलना है, तो यहाँ पर अगर आपके ऑप्शन में नहीं दिया है, ठीक है, लेकिन इसके हिसाब से हम बता देते हैं विश्वविद्यालय अध्ययन करना, जो कि होते हैं प्लस टू को जो होते हैं क्लास होते हैं ना, जिससे आप प्लस टू में पढ़ रहे हैं, तो वो सब क्या होते हैं, चतुर्थ क्रियाकलाप में होते हैं। बड़े बड़े जो काम होते हैं, जैसे अदालत अदालत हो गया, ये सब आते हैं चतुर्थ क्रियाकलाप, ये सब नहीं होंगे, लेकिन आपको ऑप्शन में डी ही लगाना जरूरी है मेरे ख्याल से। बाकी आपको ये प्रश्न का आप जरूर कमेंट करके बताइएगा। यहाँ पे क्या कह रहा है कि प्रतिकर्ष और अपकर्ष कारक उत्तरदायी है। प्रतिकर्ष और अपकर्ष कारक जो है उत्तरदायी है, तो किसके लिए है? तो ये जो है प्रवास के लिए है, ठीक है। तो ये आपका बिल्कुल ही राइट आंसर है। चलिए आप देखते हैं पंद्रह नंबर प्रश्न में, और यहाँ पे क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से किस पर वर्ष में पहला रेडियो कार्यक्रम प्रसारित हुआ था? निम्नलिखित में से किस वर्ष पहला रेडियो कार्यक्रम प्रसारित हुआ था? तो ये जो हुआ था 1923 में हुआ था, तो जो कि आपका बी बिल्कुल ही राइट आंसर है, ठीक है। अब आपको याद हो गया होगा। और ये सबसे पहले कहाँ से हुआ था? तो मुंबई से प्रसारित हुआ था। कहाँ से हुआ था? तो मुंबई से भी याद रख लीजिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रेडियो कार्यक्रम जो हुआ था वो 1923 में हुआ था, बिल्कुल सही है। कहाँ से हुआ था? तो मुंबई में से हुआ था। अब चलिए सोलह नंबर प्रश्न को देखते हैं, और यहाँ पे क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन चीनी का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है? चीनी का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है, तो महाराष्ट्र है, पंजाब है, उत्तर प्रदेश है या तमिलनाडु है। तो इसके बारे में बताइए कि कौन सा राइट आंसर होगा। तो हम पहले भी बताए हुए थे कि चीनी भी उत्पादन करता है, तो वो कौन है? तो उत्तर प्रदेश ही है, ठीक है, याद रखिएगा। ये आपको याद हो गया ना, उत्तर प्रदेश, राइट। आगे चलें, और देश में तो अलग ही है, देश में तो ब्राजील, भारत, चीन, ये सब दो अलग आता है, देश है, ठीक है, देश में, और राज्य में तो आपके जो है उत्तर प्रदेश है, राइट। चलिए अब देखते हैं आपके सामने सत्रह नंबर प्रश्न में, और यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में किस स्थान पर प्रथम परमाणु ऊर्जा स्टेशन स्थापित किया गया था? क्या कह रहा है कि प्रथम परमाणु ऊर्जा स्टेशन स्थापित किया गया था, तो कहाँ पर किया गया था? तो ये जो है आपके तारापुर में किए गए थे, तो डी आपका बिल्कुल ही राइट आंसर है, ये भी आप याद रखिएगा। और ये तारापुर कहाँ है? तो तारापुर जो है महाराष्ट्र में है, ये आप जानते होंगे, बहुत स्टूडेंट महाराष्ट्र से होंगे और बहुत स्टूडेंट नहीं भी होंगे, तो अधिकतर जो होंगे महाराष्ट्र से नहीं होंगे, क्योंकि बिहार के बच्चे तो बिहार तक जानेंगे ना। तो ये जो है प्रथम परमाणु ऊर्जा स्टेशन जो है आपके तारापुर जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। चलिए अब देखते हैं अट्ठारह नंबर प्रश्न में, और यहाँ पे क्या कह रहा है कि शुष्क कृषि में निम्न में से कौन सी फसल नहीं बोई जाती है? शुष्क कृषि में से निम्न में से कौन सी फसल नहीं बोई जाती है? तो रागी, ज्वार, मूंगफली, गन्ना। तो ये आप कमेंट करके बताइए कौन सी फसल नहीं बोई जाती है, तो कमेंट करिए फटाफट। बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया। ये जो गन्ना है वो नहीं बोई जाती है, तो आपका डी बिल्कुल। जैसे ठंडी का मौसम आ गया तो उस समय जो है ना गन्ना नहीं बोया जाता है, उस समय तो गन्ना ना कटा उटा के साफ सुथरा रहता है, शायद उतना ही है, ठीक है।
अब चलिए थोड़ा सा और बात करते हैं कि यहाँ पर क्या कह रहा है कि शुष्क कृषि में निम्न से कौन सी फसल नहीं बोई जाती है, तो आपका गाना ठीक है, ठीक है। और वहाँ पर पूछ ले कि बोई जाती है तो कौन कौन सी, रागी हो गया, ज्वार हो गया, मूंगफली हो गया, और आपसे ले सकते हैं बाजरा हो गया, चना हो गया, मूंगा हो गया, ये सब उगाई जाती है, ठीक है। किसमें, शुष्क कृषि में, जो कि ठंडा का सब मौसम होता है उस टाइम ये सब उगाई जाती है, ठीक है। अब चलिए थोड़ा सा आगे चलते हैं। यहाँ पर देखिएगा उन्नीस नंबर में कि भारत के चार महानगरों को जोड़ने वाली सड़क का नाम है। चार महानगरों को, जैसे सीमांत की सड़क हो गया, एक्सप्रेस हो गया, या ट्रांस मेट्रो सड़क हो गया, स्वर्णिम चतुर्भुज मार्ग हो गया। तो आपका जो बिल्कुल ही राइट आंसर क्या होगा, डी होगा। तो ये आपने डी लगा दिया, लेकिन आपको बताना है कि जो स्वर्णिम जो चार महानगरों है उसको जोड़ने वाले नाम क्या है। तो सबसे पहले याद रखिएगा दिल्ली से जो है उत्तर में है, कहाँ, दिल्ली हो गया आपके उत्तर में, और चेन्नई जो हो गया आपके दक्षिण में हो गया। किसमें है, चेन्नई जो है आपके दक्षिण में हो गए, और कोलकाता जो है आपके पूर्व से है, और मुंबई जो है आपके पश्चिम में है। ये भी आपको याद रखना है। चार महानगरों ने मिलकर कह सकते हैं वो क्या किए थे, इसका निर्माण किए थे। और इसका निर्माण कब किए थे ये भी आप याद रख लीजिए। तो 2001 में किए थे इसका निर्माण। किसका, तो स्वर्णिम चतुर्भुज मार्ग का। सबसे पहले याद रखिए कि भारत के चार महानगरों का जोड़ने वाले सड़क का नाम क्या है, तो वो जो है स्वर्णिम चतुर्भुज मार्ग है, जो कि आपका डी बिल्कुल ही राइट आंसर। इसकी स्थापना कभी थी, 2001 में हुई थी, ये भी आपको याद रखना है। और ये जो चार महानगर कौन कौन से हैं, तो सबसे पहले याद रखना है दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता और मुंबई, ठीक है। ये क्या है, सवारी वारी के लिए ही किया गया था, ठीक है। अब आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब देखते हैं बीस नंबर में कि लॉरेंस सार क्षेत्र प्रसिद्ध है। लॉरेंस सार जो प्रसिद्ध है वो आपके लोहा के लिए है या सोना के लिए या कोयला के लिए है, इनमें से कोई नहीं। तो ये जो लॉरेंस जो देख रहे हैं आपके नाम में ही आंसर छुपा हुआ है, तो ये आपका बिल्कुल ही राइट आंसर क्या होगा, लोहा। ये जो लॉरेंस सार क्षेत्र जो प्रसिद्ध है वो लोहा के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस है, राइट। चलिए अब देखते हैं इक्कीस नंबर प्रश्न में कि अंगूर की खेती कहलाती है। अंगूर की खेती कहलाती है जो कि वीवीआई प्रश्न है, इसे आप भूमध्य सागरीय कृषि में भी कह सकते हैं या दूसरे भी कह सकते हैं। तो अंगूर की खेती जो कहलाती है वो कौन सा कहलाती है, सेरीकल्चर कहलाती है या बीटी कल्चर या पीसी कल्चर या इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो बिल्कुल ही राइट आंसर क्या होगा, बीटी कल्चर। कौन सा होगा, बीटी कल्चर। तो बी आपका राइट आंसर होगा इक्कीस का। समझ में आ गया। चलिए देखिए, अगर आपको कभी भी लाइव क्लास ज्वाइन करना है, अगर आप लाइव क्लास नहीं कर पा रहे तो क्या कीजिएगा, यूट्यूब पे जाइएगा और आपको क्या करना है, सर्च करना है कि self study with Kundan Kumar live. क्या करना है, self study with Kundan Kumar live, तब आप लाइव क्लास ज्वाइन कर पाएंगे, ठीक है।
चलिए अब देखिए यहाँ पे क्या करें बाईस नंबर में कि ज्योग्राफिका जर्नलिस्ट के लेखक कौन है। ज्योग्राफिका जर्नलिस्ट के लेखक कौन है? सैंपल है, वारेनियस है या रेटजल है या इनमें से कोई नहीं। तो आपका बिल्कुल ही जो राइट आंसर क्या होगा, ज्योग्राफिका जर्नलिस्ट के लेखक जो है ये वारेनियस है। तो आपका बी बिल्कुल ही राइट आंसर है। और वहीं पर पूछता मानव भूगोल के जनक कौन है? मानव भूगोल के जनक कौन है? तो रेटजल है। कौन है? मानव भूगोल के जनक कौन है? तो रेटजल है। और ज्योग्राफिका जर्नलिस्ट के लेखक कौन है? तो ये है वारेनियस है। राइट, याद रहेगा ना। चलिए बहुत अच्छा, याद आप सबको हो गया होगा। अब देखते हैं तेईस नंबर प्रश्न में कि निम्नलिखित में से कौन सा एक तृतीय क्रियाकलाप है। निम्नलिखित में से कौन सा एक तृतीय क्रियाकलाप है? तो वो आपको याद रखना, आग खेत, मछली पकड़ना, कृषि या व्यापार। तो याद रखिएगा मेरे दोस्त, ये जो तृतीय क्रियाकलाप है वो आपको व्यापार है। और यहाँ पर एक और प्रश्न बनता है कि तृतीय क्रियाकलाप के पांच उदाहरण दीजिए। तृतीय क्रियाकलाप के पांच उदाहरण दीजिए, जो कि दो नंबर का पूछा जाता है। तो आपको सबसे पहले याद रखना है व्यापार, इसके बाद रखना है सेवा, ठीक है, उसके बाद क्या रखना है संचार, इसके बाद संचार रखना है, उसके बाद बैंकिंग, ठीक है, बैंकिंग भी याद रख लीजिएगा। और उसके बाद हो गया यातायात, शिक्षा, ये सब जो आते हैं क्या इसमें आते हैं, ये तृतीय क्रियाकलाप में ही आते हैं, ठीक है। अब चलिए आप, हाँ हाँ, लेकिन इसमें तो आपका राइट आंसर नहीं बताया ना कि निम्नलिखित में से कौन तृतीय, हाँ व्यापार बता दिए। और ये जो आग खेत हो गया, मछली पकड़ना हो गया, कृषि करना, ये सब आप कहते हैं प्राथमिक क्रियाकलाप में। किस में आते हैं? प्राथमिक क्रियाकलाप में, ठीक है। चलिए अब देखते हैं चौबीस नंबर प्रश्न में कि निम्नलिखित में से कौन सा एक महाद्वीप जनसंख्या वृद्धि में सर्वाधिक है, वृद्धि सबसे ज़्यादा होती है तो एशिया, दक्षिण अमेरिका, उत्तरी अमेरिका या अफ्रीका में। तो सबसे पहले याद रखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन एक महाद्वीप में जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक है, तो वो आपका अफ्रीका है, अकॉर्डिंग टू बुक, ठीक है। बुक के हिसाब से चलिएगा तो आपका डी राइट आंसर होगा। अगर आप गूगल पे सर्च कीजिएगा तो एशिया महादेश बचेगा, क्योंकि हम एशिया महादेश में रह रहे हैं और वहाँ की जो जनसंख्या है वो धीरे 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 बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, लेकिन जनसंख्या वृद्धि दर जो है आपके अफ्रीका में ही है, ठीक है। तो आपका राइट आंसर डी लगाना है अगर ऑप्शन इस प्रकार है तो, ठीक है, लेकिन रियल में होना चाहिए ए, ठीक। चलिए अब यहाँ पर देखिएगा आपके सामने 25 नंबर में क्या करें कि वह कौन सा सबसे सस्ता परिवहन साधन है जो भारी सामान और लंबी दूरी के लिए उपयुक्त होती है। तो सबसे पहले याद रखना है कि मान लीजिए एक कुंटल हमें क्या करना है कि ये लोहा ले जाना है, तो लोहा के लिए हमें क्या है, ये भारी सामान है, लोहा बहुत भारी है, तो इसके लिए हमें सड़क या रेल या वायु, जल या वायु। तो सबसे पहले वायु का नहीं होगा, क्योंकि वायु जो परि होता है उसमें बहुत ही हौला सामान रखा जाता है। सड़क परिवहन भी बेस्ट है, रेल परिवहन भी बेस्ट है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो सस्ता होता है वो जल परिवहन होता है। इसमें ज़्यादा खर्चा नहीं है, जो कि समुद्र मार्ग के द्वारा ही जाया जाता है। तो सी आपका बिल्कुल ही राइट आंसर है, ठीक है। चलिए, दो देशों के मध्य व्यापार क्या कहलाता है? दो देशों के मध्य व्यापार जो कहलाते हैं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहलाते हैं। तो जो आपका बी बिल्कुल ही राइट आंसर है। और दो देशों का अर्थ क्या हुआ कि जैसे भारत हो गया, पाकिस्तान हो गया, भारत हो गया, अमेरिका हो गया, भारत हो गया, ये सब अलग अलग जो देश है उन सब से व्यापार क्या कहलाते हैं, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहलाते हैं। और इसे डब्ल्यू टी ओ के नाम से भी जानते हैं, जहाँ पर बहुत ज़्यादा व्यापार व्यापार भी होते हैं सब देश के अलग अलग के, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए सत्ताईस नंबर में कि निम्नलिखित में से कौन एक ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है? गैर परंपरागत स्रोत है, तो इसके बारे में बताइए राइट आंसर क्या होगा। चलिए बहुत अच्छे, आपसे का जो कमेंट आ रहा है क्या होगा, तो ये आपके हैं सौर ऊर्जा। बिल्कुल आपसे का डी आया है कमेंट, क्या कहा है कि निम्नलिखित में से कौन एक ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है? तो ये जो आपके हैं सौर ऊर्जा हो गया है, पवन ऊर्जा हो गई, ये भी सब आपकी क्या है, जल ऊर्जा हो गए आदि सब जो आते हैं वो आपके परंपरागत स्रोत हैं। और ये जो कोयला हो गए, खनिज तेल हो गए, जल विद्युत, ये सब जल्दी खत्म हो जाने वाले हैं। तो ये क्या होते हैं, गैर परंपरागत स्रोत नहीं है, राइट। चलिए अब बात करते हैं अट्ठाईस नंबर में कि निम्नलिखित में से कौन खाद्य फसल है। निम्नलिखित में से कौन खाद्य फसल है? तो ये जो आप गेहूं देख रहे हैं वो एक प्रकार के खाद्य फसल है, और इसमें अगर आपको नहीं दीजिएगा खाद वगैरह तो ये क्या होगा, अच्छा बीज उत्पादन नहीं कर पाइएगा। जैसे चुकंदर हो गया, कॉफ़ी हो गया, गन्ना हो गया, ये सब में आप थोड़ा सा कम भी खाद डालिएगा तो आप उत्पादन बहुत ही अच्छा कर लीजिएगा। लेकिन गेहूं में आपको खाद की आवश्यकता बहुत ही ज़्यादा होती है और इसका उत्पादन भी बहुत ही अच्छा देता है जब आप अच्छा से काम करेंगे तो, ठीक है। ब्राज़ील के कॉफ़ी बागान को क्या कहा जाता है? ब्राज़ील के कॉफ़ी बागान को फेजेंडा कहा जाता है, जो कि ए आपको बिल्कुल ही राइट आंसर है। और यहाँ पर हम आपसे एक प्रश्न पूछते हैं कि रबर के रबर कहाँ पर स्थित है, रबर का जो बागान है वह कहाँ पर है, ये आपको कमेंट करके बताना है। बिस्कुट उद्योग किस प्रकार के उद्योग से संबंधित है? तो वो जो आपके मेरे दोस्त ये उपभोक्ता उद्योग से संबंधित है। और ये प्रश्न बहुत स्टूडेंट गलत करते हैं, कूटर लगा लेते हैं, वृहद लगा ले और ये लगा ले, लेकिन आपको क्या करना है, बी लगाना है। और इसके बारे में हम समझाते हैं पहले। जैसे मान लीजिए कि आप एक फैक्ट्री में काम करते हैं जहाँ पर बिस्कुट का बनना है, ठीक है, क्या आप वो बिस्कुट खाते नहीं हैं? कभी भी नहीं खाते हैं? खाते हैं। तो जो काम स्वयं करते हैं और खुद भी खाते हैं, जिस काम को हम खुद करते हैं और खुद भी खाते हैं, तो ये क्या कहलाएंगे, उपभोक्ता उद्योग कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, उपभोक्ता उद्योग। तो ये प्रश्न आज के बाद कभी भी आपसे गलत नहीं होने चाहिए, ठीक है। समझ में आ गया ना, हंड्रेड परसेंट समझ में आया होगा। अगर आप सेट तीन देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और एक मिनट मुझे टाइम जरूर दीजिएगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं, टेलीग्राम वगैरह ये सब ज्वाइन कर लिए होंगे।
देखिए सेट तीन देखना चाहते हैं चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आपको Art's का पेड ग्रुप ज्वाइन करना है तो आप हमें इस नंबर पे ज़रूर कॉल करके बात करिए और अच्छे से ज्वाइन वाइन कर लीजिए, बहुत ही बेस्ट है, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, अभी के लिए जय हिंद, जय Bharat, bye bye, take care all of you.